सेट्स सिंपिल सी भासा में अगर कहें तो अगर दो सेट हैं A और B अगर A के सारे अलिमेंट यानि A के सभी अवेव अगर B में हैं तो A B का सबसेट कहलाता है वही यहाँ पर language लिखी है तो A सबसेट अब B example की साथा से मैं आपको समझाता हूँ A लिखा है 1,2,3 B में element है 1,2,3,4 तो देखिए A की जितने भी element है वो सभी B में है 1 है 2 है 3 है तो A के सारे element B में है तो A सबसेट का यह sign है यानि U बना दे लेटा हुआ और equal का sign लगाते है तो A सबसेट और B का मतलब यह है कि A के सारे element B में होने चाहिए B के सारे A में है नहीं उससे मतलब नहीं है A के सारे element B में अगर है तो A B का उप समुच्चे यानि सबसेट कहलाता है Second है number of subset यानि सबसेट तो समझ गए कहलाता है लेकिन सबसेट कितने बनेंगे तो अगर कोई सेट है जिसमें element यानि अवेवो की संख्या N है तो number of subset यानि उप समुच्चे की संख्या हो जाएगी 2 की power N ठीक एक ची और note करके दिशान रखें जो 5 है ये सबी समुच्चे का समुच्चे होता है यानि 5 is the subset of every set चलिए इसी बेस पे कोशन देखें एक सेट दिया गया है 1,2 ये सेट है हमें इसके सबसेट फाइंड करने है तो A हो गया 1,2 इसमें कितने element है दो number of subset यानि उपसमुच्चे की संख्या 2 की power n यानि 2 की power 2 यानि 4 चार subset बनेंगे कौन से बनेंगे तो subset सबसे पहले तो 5 लिखना है मैंने भी बताया है 5 तो सभी का subset होगा उसके बाद जो element set में लिखें उनको single single set में लिखना है तो set में 1, set में 2 फिर double level तो 1, 2 देखें 1, 2, 3, 4, 4 हमारे यहाँ पर subset बनेंगे next step of power set घा समुच्चे तो जो समुच्चे के उपसमुच्चे बनेंगे जैसे अभी हम लोगों ने यह देखें समुच्चे के उपसमुच्चे बनाए इन्ही को अगर हम set में लिख दें तो यह इसका power set कराता है इसे P bracket में A यानि power set of A से denote करते हैं चलिए इस पर भी कोशन देख लेते हैं तो जैसे एक set दे दिया गया A 1, 2, 1 एक set दे दिया गया जिसमें 1 तो एक element है subset कितने बनेंगे 2 की power N यानि 2 की power 1 यानि 2 subset of A तो 5 तो हो गई होगा और जो element है उसको single लिख दिया power set तो यह जो subset आये हैं इसी को देखे हमने set के अंदर लिख दिया तो यह क्या कहला हैगा power set of A next है universal set नाम से ही पता है universal set जैसे हम लोग कहते है universe universe का मदलब ब्रम्हांड ब्रम्हांड किसे कहते हैं जिसमें तारे नच्छत्र सब आ जाये ठीक तो उसी तरीके से universal set का अंदलब ऐसा set जिसमें सारे set include हो जैसे अगर हम कहे दे real number का set तो real number के set के अंदर even number का set odd number का set prime number का set rational number का set irrational number का set यानि समसंक्याओं का समुच्चे विसमसंक्याओं का समुच्चे अभाज संक्याओं का समुच्चे सभी उसके अंतर गताएंगे तो उसका क्या कलाएगा universal set फिलाल एक example के माद्धम से मैं आपको समझा देता हूँ जैसे इस set दे दिया गया A, B, C अगर हम इन ही को देखते है universal set लिखें तो ऐसा set हम लिख दें जिसके अंदर ये सब आ जाएं तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ठीक तो देखें A भी इसमें आ रहा है B के भी सारे element है C के भी तो A, B, C ये सब क्या है U के सब से ठाहाँ एक ची और universal set को हम लोग capital U से denote करते है फिलहाल आज के लिए इतना ही कल हम लोग इन ही पराधारित कोश्चनों को solve परेंगे Thank you